दोस्तों नमस्कार रचना संसार में एक बार फिर से आप सबका हादिक स्वागत है वैसे तो हम सभी 21 सदी में जी रहे हैं और हम हर घड़ी विकास के नए आयाम छो रहे हैं लेकिन फिर भी आज भी हमें कहीं न कहीं जातिवा धर्म को लेकर भेदभाव देखने को मिल ही जाते हैं आज की अपनी इस कविता में मैंने इसी का बयान किया है सुनिएगा जातिधर्म क्या होता लोगों जरा बताओ तुम हमको हर इंसां इंसां होता है फिर ये जाती भेदभाव क्यों पैदा करके मालिक ने सबको एक ही जैसा खूंदिया सबको उसने एक सा बनाया फिर हमने क्यों भेद किया सोच कितनी घटिया लेकर उचा दिखाते खुद को लो बिना किसी को पूरा जाने उस पर लांचन लगाते लोग खुद है खान बुराई की वो और उंको बुरा बनाते लोग उच जाती से क्या होता है गर कर्म नहीं के उचे अंतर मन में जाको पहले और देखो अपने गुड़ गुड़ गैरों पे उंगली उठाने से पहले खुद का दूर करो गुड़ भूल है तेरी जो जाती को लेकर खुद को कहते हो तुम अहां जाती से कोई महान नहोता कर्म बनाता उन्हें महान ग्यान वान होकर भी तुने आख पे क्यूं पर दाडाला तेरी जैसे लोगों ने ही भारत को पीछे कर डाला इसलिए मैं कहती लोगों एक बात तुम लो ये जान जाती धर्म का भेद मिटा कर बन जाओ तुम भी इंसान हर इंसा को इंसा संझो और कर्म को सब से महान धन्यवाद जान्यवाद झालओ